नमस्कार, मंजुला आठ क्लास इसमें आपका स्वागत है, आज क्लास में गल्स को हम मोती कुषन बनाना बताएंगे, मोती कुषन बनाने के लिए साटन का कपड़ा, जीन्स वाला धागा, मोती एवं कुषन वाला टेप, सिंथेटिक रूई की जरुरत पड़ेगी, एक पहले कपड़े की नाप लेंगे, नाप लेने के बाद कटिंग करेंगे, चलिए, कपड़े की नाप लेंगे आपलोग लंबाई में 32 इंच पर निसान लगाएंगे चवडाई में 32 इंच ही लेंगे इसकी दोनों तरब 32 बतिस लेना है कपड़े का अरज देखके लेंगे कपड़े के अरज से दोनों तरब एसा पहले 32 बतिस लेंच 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 कपड़ा पहले सीधा पूरा सीधा रखे अब 32 बतिस लेंच कपड़े को इदर से चवडाई पे फिर लीजिए कर लेंच कर दो लेंच कर दो कर दो कर दो लेंच हाँ, बत्ती सिंच पे निसान लगाईए, बत्ती सिंच पे, हाँ मैं नहां से काटूं? हाँ मैं तीक ले रिमन? हाँ, तीक है यह देखी, हमारे कुसन का खाचा तयार है, हमारे कुसन का खाचा तैयार है, हमने इधर से भी 1.5 इंच पे लेए हैं और ऐसे भी 1.5 इंच ले ने logging और से भी 1.5 इंच लें पे हमारा ऐसफी डब्बा बनते जाएगा та the Allा का गया को ऺड़ सीधा जाने के इंच मांडें ये है ऐसे डेड़ इंच का ऐसे डब्बा बनते जाएगा डेड़ इंच का ये है हमारा डेड़ इंच का डब्बा इधर से भी डेड़ इंच इधर से भी डेड़ इंच इसी प्रकार सारे डिब्बे डेड़ इंच के बने हैं कुशन के लिए देखिए हर डिजाइन में सुई को एक ही क्रम में पिरोना है एक लाइन डिजाइन बनने के बाद पूरा एक लाइन का खाचा छोड़ते जाना है जैसे इस लाइन में बन रही है तो जश्ट उसके बाद वाली लाइन छोड़ते जाएंगे उसी प्रकार एक स्क्वेर में डिजाइन बनने के बाद उसके बाद वाला स्क्वेर छोड़के बनाना है जैसे अभी इसमें बना रही है तो जश्टेस के बाद वाला छोड़के बनाएंगे इस कुशन में सिर्फ 200 ग्राम रूई लगेगी जैसे बनाद ना हां, ओके बनाद एक बनाद ना हां ओके अगर आपको हमारा या वीडियो पसान्द आए तो हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद एक बार फिर देखिए किस क्रम मेडी जाएं बन रही हैं आपको बिल्कुल इसी क्रम में डिजाइन बनाने हैं देखिए डिजाइन बनने के बाद हमें पीछे के लिए कपड़ा 16-16 इंच लंबाई चवड़ाई में लेना है उसको सिलने के बाद तीन तरब की जब सिलाई कर लें फिर सिंथेटिक रूई भरना हैं उसके बाद रूई भरने के बाद पूरी सिलाई कर देनी हैं मैं देखिए पूरा मैं देखिए मोटी कुटन पूरा बन गया है ओके बहुत सुन्दर बना है